Bihar में सरकार गिरने की पूरी क्रोनोलॉजी समझ लीजिए और जो बातें हम आपको सबूत के साथ बताने आए हैं उसे सुनकर आपको Nitish Kumar का पूरा क्रोनोलॉजी समझ में आ जाएगा कि आखिर Nitish Kumar की क्रोनोलॉजी क्या है। और दरअसल Nitish Kumar जब भी अपनी क्रोनोलॉजी पे चलते हैं तो सरकार गिर जाती है और दूसरे गठबंधन में सरकार बन जाती है। और पूरी घटना जब आप जानेंगे तब आपको लगेगा कि Tejashwi Yadav जब विदेश से लौटेंगे तो वे उप मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे, ठीक वैसे ही जैसे ही शाहनवाज हुसैन प्लेन से उतरते ही उद्योग मंत्री नहीं रहे थे। और Bihar में राजनीतिक ब्यार जो है वो बदल चुकी है और पूरी तरीके से इसलिए बदली है क्योंकि आप कह सकते हैं कि भाजपा के दूत के साथ Nitish Kumar की लंबी बैठक डेढ़ घंटे चल तक ये बंद कमरे में चली बैठक के बाद जो खबरें आ रही है उसे जानना और समझना आपको बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारा आत्मबल एवं हौसला मजबूत होता है। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं और Nitish Kumar की क्रोनोलॉजी आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि Nitish Kumar की क्रोनोलॉजी आखिर क्या कहती है और Bihar में सरकार कैसे बदलने वाली है और Tejashwi Yadav जब विदेश से लौटेंगे तो कैसे वे उप मुख्यमंत्री नहीं रह पाएंगे। दरअसल आपको बताते चले कि जेडीयू के एक राज्यसभा सांसद है, नाम है हरिवंश नारायण सिंह, और जो कि राज्यसभा के उपसभापति भी हैं। वहीं आपको बताते चले कि आप सभी जानते हैं कि जेडीयू ने दरअसल अगस्त 2022 में एनडीए से अलग हो गई थी, समर्थन वापस ले लिया था, लेकिन अभी भी उपसभापति पद पर हरिवंश नारायण सिंह बने हुए हैं। और अक्सर ये बातें सामने आती रहती है कि दरअसल Nitish Kumar अपने ही पार्टी के एक बड़े नेता के जरिए BJP के साथ अभी भी मतलब आप कह सकते हैं कि संपर्क में है और ऐसा आरोप उन पर काफ़ी बार लगा है। प्रशांत किशोर ने तो कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का खुलासा किया कि Nitish Kumar अभी भी BJP के संपर्क में है। वहीं आपको बताते चले कि एक तरफ देश के नए संसद भवन के उद्घाटन का जहां तमाम विपक्षी दलों ने बहिष्कार किया था और इसमें जनता दल यूनाइटेड Nitish Kumar की पार्टी भी शामिल थी, वहीं जनता दल यूनाइटेड के ही राज्यसभा सांसद हरिवंश नारायण सिंह जो कि राज्यसभा के उपसभापति भी है, इस समारोह में शिरकत कर रहे थे और अतिथि के तौर पर शिरकत कर रहे थे और प्रधानमंत्री का वेलकम कर रहे थे। उस दौरान भी काफ़ी सारी बातें चर्चा में आई, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा में ये बातें आई कि आखिर अगर हरिवंश नारायण सिंह पार्टी लाइन से बाहर जाकर के भी अगर काम कर रहे हैं तो जनता दल यूनाइटेड आखिर उन पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है और पार्टी के नीतियों के खिलाफ जाने पर उनको पार्टी से क्यों नहीं निकाला जा रहा है या फिर उन पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है। दरअसल ये तमाम सवाल लोग पूछ रहे थे, विपक्षी दल पूछ रहे थे, वहीं सहयोगी दल भी पूछ रहे थे, लेकिन नीतीश कुमार ने हरिवंश नारायण सिंह पर कोई भी कार्रवाई नहीं की। लेकिन अब जो खबरें निकल के सामने आ रही है उसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि 10 महीने बाद, ठीक 10 महीने के बाद नीतीश कुमार अपनी ही पार्टी के राज्यसभा सांसद से उनकी मुलाकात होती है और हरिवंश नारायण सिंह जो कि 10 महीने से, पिछले 10 महीने से नीतीश कुमार से मिले तक नहीं थे, बात तक नहीं होती थी, वो व्यक्ति आखिर दिल्ली से चलकर पटना क्यों पहुंचते हैं और मुख्यमंत्री आवास जाकर बंद कमरे में डेढ़ घंटे तक नीतीश कुमार के साथ आखिर क्या मीटिंग होती है, इस बात की चर्चा अभी जोरों से चल रही है। तो आपको हम बताते चले कि जो खुलासा हुआ है उसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि नीतीश कुमार पर एक तरीके से प्रेशर है और नीतीश कुमार अब निकलने का प्रयास कर रहे हैं, महागठबंधन से निकलने का प्रयास कर रहे हैं। और इसकी कड़ी को जोड़ने के लिए, क्योंकि जहां amit shah और वहीं Bihar के सुशील कुमार मोदी जो कि पूर्व उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि नीतीश कुमार के लिए BJP के दरवाजे बंद हैं और किसी भी कीमत पर नीतीश कुमार को एनडीए में शामिल नहीं किया जाएगा। तो वहीं ये खबरें आ रही है कि दरअसल नीतीश कुमार हरिवंश नारायण सिंह के सहारे BJP तक फिर से जाना चाहते हैं, BJP के साथ जाना चाहते हैं और इसमें कड़ी का काम कर रहे हैं हरिवंश नारायण सिंह। यानी कि हरिवंश नारायण सिंह एक तरफ जहां जेपी नड्डा को, amit shah को मनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि नीतीश कुमार को एक बार फिर से एनडीए में शामिल कर लिया जाए, वहीं आपको बताते चले कि ये भी खबरें आई थी और हमने आपको अपनी रिपोर्ट में भी बताई थी कि एक तरफ जहां 12 जुलाई का अल्टीमेटम लालू प्रसाद यादव ने नीतीश कुमार को दिया है, वहीं अब चार्जशीट जो दाखिल हुई है, अब इसको लेकर एक तरफ जहां जदयू के नेता कह रहे हैं कि दरअसल अब तेजस्वी यादव से इस्तीफा जदयू नहीं मांगेंगे, यानी कि नीतीश कुमार भी अब भ्रष्टाचार का जो आरोप लगा है तेजस्वी यादव के खिलाफ जो चार्जशीट Cbi ने दाखिल की है, इसके बावजूद भी इस्तीफा नहीं मांगेंगे। और आप सबको याद होगा कि 2017 में लैंड फॉर जॉब मामले में ही जैसे ही तेजस्वी यादव से पूछताछ की बात सामने आई थी, वैसे ही Nitish Kumar ने यही बहाना बनाया था और इसी बहाने को बना करके वे भ्रष्टाचार की आरोप लगा करके महागठबंधन से अलग हो गए थे। लेकिन फिर से वे महागठबंधन में अगस्त 2022 में चले गए और इस सरकार को अभी नौ महीने भी नहीं हुए हैं, लेकिन सरकार की क्या स्थिति है आप सभी देख रहे हैं। वहीं आपको बताते चले कि Cbi Tejashwi Yadav को गिरफ्तार करने की तैयारी में है और गिरफ्तारी की तैयारी चल रही है। वहीं Tejashwi Yadav अभी विदेश में है। वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है और एक वकील साहब का एक रिपोर्ट आ रहा था और वकील साहब बता रहे थे कि हो सकता है कि Cbi की गिरफ्तारी से पहले Tejashwi Yadav कोर्ट जाए और कोर्ट से बेल के लिए फाइल करे और ये भी हो सकता है कि कोर्ट उन्हें बेल दे भी दे, क्योंकि इस देश में आप सभी लोग जानते हैं कि अमीर और गरीब के लिए किस प्रकार का कानून है और दोहरी नीति पर काम होता है। आप सभी लोग जानते हैं कि गरीब और अमीर को न्याय मिलने में क्या होता है, आप सभी लोग समझ रहे हैं। लेकिन हरिवंश नारायण सिंह से डेढ़ घंटे तक की मुलाकात पूरी राजनीति में चर्चा का विषय बना हुआ है और लालू प्रसाद यादव के भी चेहरे पर सिकन आ गया है, क्योंकि हरिवंश नारायण सिंह एक वही कड़ी है जो कि BJP के साथ Nitish Kumar को जोड़ने का काम कर सकती है। और हरिवंश नारायण सिंह एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जेडीयू के नेता हैं, जेडीयू के राज्यसभा सांसद है, लेकिन उनको मोदी का प्रिय कहा जाता है, प्रधानमंत्री का काफ़ी प्रिय कहा जाता है और ये कहा जाता है कि प्रधानमंत्री भी हरिवंश नारायण सिंह की बात को नहीं काटते हैं, क्योंकि वे उन्हें उन्हें काफ़ी मानते हैं। वहीं आपको बताते चले कि एक तरफ Tejashwi Yadav के खिलाफ जहां कल 6 जुलाई को गुजरात के अहमदाबाद के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट से सजा का हो सकता है या वैसा, क्योंकि जो सुनवाई में आ रहा था उसके अनुसार यही समझ में आ रहा है और लोगों का कहना है या फिर हमने वकीलों से जो बात की है उसमें वकील साहब का यही कहना था कि सारे सबूत Tejashwi Yadav के खिलाफ है। वहीं अब अदालत ने जो सबूत डिजिटल साक्ष्य जो दिए गए थे उसकी भी जांच करवा ली है और जांच में सारे डिजिटल साक्ष्य सही साबित पाए गए हैं और Tejashwi Yadav को उसमें सजा भी हो सकती है। वहीं अब Tejashwi Yadav का कैरियर क्या होगा, फ्यूचर क्या होगा, ये तो खैर आने वाले दिन में पता चल जाएगा। लेकिन जो बातें कही जा रही थी कि Nitish Kumar के लिए BJP के दरवाजे बंद हैं, वहीं राजनीति में और क्रिकेट में अनिश्चितता है, यानी कि उसके बारे में भविष्यवाणी नहीं की जा सकती है, इसमें कभी भी कुछ भी हो सकता है। और आप एक चीज़ जान करके चल लीजिए कि अगर हो सकता है कि जिस तरीके से जिस अजीत पवार के घोटाले के बारे में प्रधानमंत्री narendra modi ने खुद खुलेआम ऐलान किया था कि सत्तर हजार करोड़ का घोटाला है, वही अजीत पवार आज BJP में आ चुके हैं। जो छगन भुजबल जो छगन भुजबल जेल में रहे थे भ्रष्टाचार के आरोप में, आज BJP में शामिल हो गए हैं, तो ed की कार्रवाई उन पर होनी बंद हो गई है। तो हो सकता है कि दरअसल अब ये भी अब इसमें आ जाए और राजनीति में।
कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि एक बार फिर से Nitish Kumar एनडीए में शामिल हो जाए। हालांकि ये पलटने का दौर चलता रहता है और amit shah ने जो कहा है, हो सकता है कि बाद में वे कह दे कि दरअसल एक tejashwi yadav का विरोध करने के लिए या tejashwi yadav का जो जंगल राज है उसको खत्म करने के लिए हम एक बार फिर से nitish kumar को अपने में शामिल कर रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है। आप एक चीज़ समझ करके चलिए कि BJP की अभी दु-, जो दुश्मनी है वो tejashwi yadav से है, तेजस्वी सॉरी BJP की दुश्मनी Nitish Kumar से नहीं है, क्योंकि Nitish Kumar का कैरियर एक तरीके से खत्म हो चल-, चला है और Bihar में अगर BJP को अगर कोई कड़ी टक्कर दे सकता है तो वो tejashwi yadav ही है, क्योंकि अभी भी tejashwi yadav के पास 79 एमएलए है और tejashwi yadav ही सबसे बड़ा विरोधी BJP को नजर आ रहा है। और tejashwi yadav को खत्म करने के लिए हो सकता है कि BJP एक बार फिर से एनडीए में Nitish Kumar को शामिल कर ले। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय, अनमोल राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हमारे समाचार का विश्लेषण करना आपको कैसा लगता है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.